बंद कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहाँ तक भला जाए। स्वागत है सभी साथियों का स्टडी एग्जाम पर बैठकर आसमान क्या देखता है, जमीन पर बैठकर आसमान क्या देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है।
क्लास स्टार्ट करने से पहले बता दूं, यदि आप आरपीएससी राजस्थान के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy एप्लीकेशन पर यहां पर यदि आप छः महीने का subscription लेने पर यहां पर छः महीने का subscription आपको इसके साथ में मुफ्त में दिया जा रहा है, विशेष ऑफर चल रहा है। तो अभी डाउनलोड करें आप Unacademy एप्लीकेशन। RAJPAL10 कोड का यूज़ करने पर दस परसेंट का डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा और यहाँ पर live classes, recorded video, mock test वगैरह सारी सुविधा आपको उपलब्ध मिलेगी।
स्वागत है सभी साथियों का। सभी साथी क्लास में लाइव जुड़ जाएं। आज अपना टॉपिक है राजस्थान ज्योग्राफी का, राजस्थान की झीलें। काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। नए हो तो अपने चैनल को, जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। Study Exam Academy के नाम से, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। बाई तालाब झील कहाँ पर स्थित है? डूंगरपुर, बांसवाड़ा, झालावाड़ या प्रतापगढ़? बाई तालाब झील आपसे पूछी गई है कहाँ पर है। जिस विद्यार्थी को आंसर आ रहा है, समझ रहे हो ना, जिसको भी आंसर आ रहा है वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और जितने भी साथी लाइव जुड़ चुके हैं एक बार क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दें भाई। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आपका बांसवाड़ा। कहाँ पर है? बांसवाड़ा। तीन नंबर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है, राजस्थान की किस झील को रामसर आर्द्र भूमि की सूची में सम्मिलित किया गया है? सांबर, राजसमंद, आना सागर या जयसमंद? करेक्ट आंसर क्या होगा प्यारे साथियों? आंसर आप जरूर बताएं। राइट आंसर हो जाएगा सांबर झील। क्या हो जाएगा? सांबर झील। एक नंबर आपका राइट हो जाएगा। सांबर झील आपकी जयपुर जिले में है, जो फुलेरा जंक्शन आता है। हाँ, सांबर झील इसके अलावा अजमेर, नागौर और जयपुर तीनों जिलों में फैली हुई है, ये भी आप ध्यान रखना। कौन कौन से? एक तो जयपुर, अजमेर और नागौर, तीनों जिलों की यह सीमा बनाती है सांबर झील। बिजोलिया शिलालेख के अनुसार इस झील का निर्माण वासुदेव चौहान के द्वारा करवाया गया। बहुत ही शानदार। और इस झील में कौन कौन सी नदियां आकर गिरती है? इस झील में आपकी नदी आकर गिरती है मेंथा, रूपनगढ़, मेंथा और रूपनगढ़, खारी, और कौन सी झील है? खारी, और आपकी खंडेल। ये चार नदियों का इसके अंदर पानी आता है। सांबर झील एशिया का सबसे बड़ा अंतःस्थलीय नमक उत्पादन केंद्र है।
और यहाँ पर हिंदुस्तान नामक कंपनी के सहयोग से सांभर साल्ट योजना भी चलाई जा रही है। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान में खारे पानी की झीलें किस महासागर का अवशेष मानी जाती है? प्रशांत, अरब सागर, टेथी सागर या इनमें से कोई नहीं? खारे पानी की झीलें किस सागर का अवशेष मानी जाती है? राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल क्या हो जाएगा? टेथी सागर हो जाएगा। और ध्यान रखना जो सांभर झील है इसे कितना प्रतिशत नमक उत्पादन होता है भारत में? तो भारत का कुल 8.7 प्रतिशत नमक का उत्पादन होता है। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, कावोद झील राज्य के किस जिले में स्थित है? जैसलमेर, उदयपुर, जयपुर या बांसवाड़ा? कावोद झील कई बार एग्जाम में आ भी चुका है ये प्रश्न। कहाँ पर है आपकी? बिल्कुल यहाँ पर सभी का राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा, जैसलमेर में है। कहाँ पर है? जैसलमेर। इसके अलावा जैसलमेर में पोखरण झील भी है। अगला प्रश्न देखते हैं, अनूप सागर स्थित है राजसमंद, उदयपुर, बीकानेर या सिरोही? अनूप सागर कहाँ पर है? बिल्कुल अनूप सागर लूणकरण झील ये आपकी बीकानेर में है। कहाँ पर है? बीकानेर में। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? नक्की झील, अनूप झील, आना सागर या गेब सागर? सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है राजस्थान में? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं प्यारे साथियों। राइट आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर, नक्की झील। नक्की झील कहाँ पर है? माउंट आबू सिरोही में है। कहा जाता है कि इस झील को देवताओं ने अपने नाखूनों से खोदकर बनाया था। हाँ, ऐसा भी कहा जाता है। बिल्कुल सभी का राइट आंसर आ चुका है भाई। जो भी विद्यार्थी आंसर बता रहे हैं सभी का राइट आंसर आ चुका है। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्य की वह झील जहां पर शाहजहां ने बारादरी तथा सम्राट जहांगीर ने दौलत बाग यानी सुभाष उद्यान का निर्माण करवाया, आना सागर, सिलीसेढ़, बालसमंद या कायलाना? कौन सी झील है बताओ देखे। करेक्ट आंसर बताना कमेंट बॉक्स में। एक बार क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दें। राइट आंसर आना सागर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आना सागर झील। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आना सागर झील आपकी कहाँ पर है? अजमेर में है। कहाँ पर है साथियों? अजमेर जिले में गुरुजी, अजमेर के बीच में ही है। आप देखोगे तो अजमेर में जाओगे तो वहीं आपको मिल जाएगी।
इस झील का निर्माण अरुणोराज ने करवाया था, आना जी ने, अजमेर में चंद्रा नदी के पानी को रोककर। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि किस नदी के पानी को रोककर करवाया गया है? चंद्रा नदी। कौन सी? चंद्रा नदी। इस झील का निर्माण तुर्क सेना, जो तुर्कों की सेना थी, उसका खून जब धरती से लाल हो गया था, जो धरती जब उनके खून से लाल हो गई थी, तो धरती को धोने के लिए इस झील का निर्माण करवाया गया। और जो जहांगीर ने इस झील के किनारे दौलत बाग का निर्माण करवाया और वर्तमान में इसे सुभाष उद्यान के नाम से जाना जाता है। इस दौलत बाग में जहांगीर ने अंग्रेज राजदूत था जो टॉमस रो, उससे वार्तालाप भी की थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि परिहार शासक बालक राव द्वारा निर्मित करवाई गई झील कौन सी है? कोलायत, उम्मेद सागर, बालसमंद या कायलाना? राइट आंसर हो जाएगा बालसमंद झील। कौन सी है? बालसमंद झील। बालसमंद झील कहाँ पर है? जोधपुर में है। कहाँ पर है? जोधपुर में। इस झील का निर्माण ग्यारह सौ उनसठ ईस्वी में बालक राव परिहार के द्वारा मंडोर नामक स्थान पर करवाया गया। मंडोर में है। जोधपुर के शासक महाराजा सूर सिंह ने इस झील के मध्य में अष्टखंबा महल का निर्माण करवाया। जो अष्टखंबा महल है, कौन सा महल? अष्टखंबा। इस महल का निर्माण भी इस झील के बीच में करवाया गया है, बालसमंद झील के। इस झील में पानी नहरों के द्वारा गुलाब सागर बांध से आता है। गुलाब सागर बांध से यहाँ पर पानी आता है। और सूर सिंह ने इस झील के ऊपरी किनारे पर एक बाहरी का निर्माण करवाया। झील के दक्षिण में सूर सिंह ने अपनी रानी के लिए एक महल भी बनवाया था, जिसे जनाना बाग के नाम से हम जानते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, जोधपुर में गुलाब सागर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? उमेद सिंह, जय सिंह, विजय सिंह या मान सिंह? गुलाब सागर का निर्माण किसने करवाया जोधपुर में? तो महाराजा विजय सिंह ने करवाया था। तीन नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सी खारे पानी की झील नागौर जिले में स्थित नहीं है? कावोद, डीडवाना, डेगाना, कुचामन। नागौर जिले में सर्वाधिक आपको ये खारे पानी की झीलें मिलेगी। डीडवाना झील डीडवाना नागौर में है, डेगाना भी नागौर में ही है, कुचामन भी है, लेकिन कावोद झील नहीं है। कावोद कहाँ पर है? जैसलमेर में है। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही अच्छा। इसके अलावा भी आपकी जैसलमेर में कौन कौन सी झीलें हैं? जैसलमेर में इसके अलावा पोखरण झील है, नागौर में डेगाना, कुचामन ये सभी है। अगला प्रश्न देखते हैं, खारे पानी की झील कावोद झील कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर, नागौर, उदयपुर या बीकानेर? तो ये आपकी अभी हमने बात की थी जैसलमेर में है। कहाँ पर है? जैसलमेर में। खारे पानी की झील है। हाँ, एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है भाई यहाँ से। कावोद है, पोखरण झील है, ये सभी आपकी जैसलमेर में है और यहाँ से प्रश्न एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, इसके अलावा यदि आपको खारे पानी की झीलें पूछे कि नागौर में, नागौर में हमने बात कर ली, उदयपुर में, उदयपुर में कौन कौन सी झीलें हैं बताओ, देखें कमेंट करें, देखें उदयपुर में कौन कौन सी झीलें हैं। उदयपुर में आपको मीठे पानी की बहुत सारी झीलें मिल जाएगी। कौन कौन सी मिलेगी? जयसमंद, उदय सागर, फतेह सागर, पिछोला झील। इसीलिए उदयपुर को झीलों की नगरी कहते हैं। क्या कहते हैं? झीलों की नगरी। कौन कौन सी झीलें हैं? जयसमंद झील है, उदय सागर, फतेह सागर, पिछोला झील। बीकानेर, बीकानेर में कौन कौन सी झीलें हैं? बीकानेर में कोलाई झील है, अनूप सागर, गजनेर और सूर सागर। ये सभी कहाँ पर है? बीकानेर में। ये तो मीठे पानी की है। और जो लूणकरणसर झील है ये आपकी बीकानेर में है, जो कि खारे पानी की है। अगला प्रश्न देखते हैं, धौलपुर में स्थित कुंड जिसे तीर्थ स्थलों का भांजा कहा जाता है, मचकुंड, गलता कुंड, विश्राम कुंड या सूरज कुंड। तीर्थों का भांजा कहते हैं मचकुंड को। किसको कहते हैं? मचकुंड को। ये धौलपुर में है, ध्यान रखना। नेक्स्ट अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से सुमेलित कौन सा नहीं है? गेब सागर डूंगरपुर जिले में है, पन्नालाल शाह तालाब खेतड़ी झुंझुनू, नवलगढ़ सागर बूंदी, कोलाई झील जोधपुर। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो आपका चार नंबर हो जाएगा कोलायत झील। कहाँ पर है? जोधपुर में नहीं है। कहाँ पर है ये? बीकानेर में है। कहाँ पर है? बीकानेर में। बाकी गेब सागर डूंगरपुर में है, पन्नालाल शाह तालाब खेतड़ी झुंझुनू में है, नवलगढ़ सागर बूंदी में है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, जयपुर, नागौर व अजमेर जिलों की सीमा बनाने वाली झील कौन सी है? ऐसी इतनी बड़ी झील है, सबसे बड़ी झील जो कि तीन जिलों की सीमा बनाती है, बॉर्डर बनाती है, तीनों जिलों में आती है वो। सांबर, डीडवाना, पुष्कर या इनमें से कोई नहीं, तो आपकी सांबर झील हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? सांबर झील। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान की खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? पंचभद्रा, सांबर, लूणकरणसर या पोकरण। खारे पानी की सबसे बड़ी झील आपकी सांबर झील ही है। कौन सी है? सांबर झील। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान की वह झील जहां मेढा, खारी, खंडेला, रूपनगढ़ नदियां अपना जल गिराती है, डीडवाना, पंच, सांबर। तो ये खारी, मेढा, खंडेला और रूपनगढ़ ये सभी नदियां जाकर मिलती है किस झील में? सांबर झील में। तीन नंबर आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, खारे पानी की झील जहां खारवाल जाति के लोग मोरली की झाड़ियों का उपयोग कर नमक बनाते हैं, यहाँ के नमक में सोडियम क्लोराइड की मात्रा अंठानवे प्रतिशत होती है। तो कौन सी झील है? पंचभद्रा, सांबर, लूणकरणसर या रेवासा। रेवासा सीकर में है, लूणकरणसर कहाँ पर है? बीकानेर में है, सांबर जयपुर में है, पंचभद्रा बाड़मेर में है। तो कौन सी झील हो जाएगी इसमें से?
राइट आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर, पंचपदरा। पंचपदरा कहाँ पर है? बाड़मेर जिले में, ध्यान रखना। इस झील का निर्माण 400 वर्ष पूर्व पंचा नामक भील के द्वारा करवाया गया। इस झील का नमक खाने की दृष्टि से सबसे उत्तम माना जाता है। इस झील में अंठानवे परसेंट क्या है? सोडियम क्लोराइड की मात्रा होती है, एन ए सी एल। इसके अलावा इस झील में खारवाल जाति के द्वारा मोरली झाड़ी से नमक तैयार किया जाता है। पंचभद्रा में कुएं बनाकर नमक का उत्पादन किया जाता है, जिसे कोसिया भी कहा जाता है। क्या, क्या कहते हैं? कोसिया। अगला प्रश्न देखते हैं, उदयपुर जिले में स्थित झील जिसका निर्माण गोमती नदी पर बांध बनाकर करवाया गया। गोमती नदी के ऊपर बांध बनाकर इस झील का निर्माण करवाया गया। जयसमंद, राजसमंद, पिछोला या सिलीसेढ़। उदयपुर में पूछी गई है, लेकिन ये सिलीसेढ़ सो वैसे ही कट हो जाएगी। सिलीसेढ़ झील आपकी अलवर में है। कहाँ पर है? अलवर में। तो राइट आंसर बताएं देखें। मीठे पानी की झील है, कौन सी है? मीठे पानी की। बिल्कुल जयसमंद झील हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जयसमंद झील। एक नंबर आपका राइट हो जाएगा। इसका निर्माण जयसिंह के द्वारा करवाया गया, महाराजा जयसिंह के द्वारा इसका नाम इसलिए जयसमंद रखा गया, जयसिंह ने करवाया था। इस झील को ढेबर झील के नाम से भी जाना जाता है। इस झील का दूसरा नाम है आपका ढेबर। क्या है? ढेबर झील। इसके अलावा बात करें इस झील का, तो इस झील में राजस्थान की यह सबसे बड़ी कृत्रिम और सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, ध्यान रखना। यदि आपको पूछे कि राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, सबसे बड़ी मीठे पानी की झील, तो आपकी जयसमंद है। कौन सी है? जयसमंद झील। कहाँ पर है? उदयपुर जिले में, ध्यान रखना, उदयपुर में है। और ये प्रश्न पूछा भी गया है। इस झील पर सात टापू बने हुए हैं। कितने टापू है? सात। ये भी प्रश्न पूछा गया है। सबसे बड़ा जो टापू है उसका नाम है बाबा का भागड़ा और छोटे टापू का नाम है प्यारी। क्या नाम है? प्यारी। इन सात टापू पर भील और मीणा जाति के लोग निवास करते हैं। भील और मीणा जनजाति के लोग निवास करते हैं। ये चीज़ें आप ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं, एशिया की सबसे बड़ी कृत्रिम झील जिसे ढेबर झील कहा जाता है, एशिया की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है और राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। राजसमंद, जयसमंद, फाई सागर या नक्की झील। नक्की झील माउंट आबू सिरोही में है। और आपकी राजसमंद झील, राजसमंद झील भी आपकी कहाँ पर है? राजसमंद में है। बिल्कुल, जिले के नाम पर इसका नाम रखा गया है राजसमंद। राजसमंद राजसमंद में। और जयसमंद सबसे बड़ी जिसे ढेबर झील कहते हैं वो आपकी जयसमंद झील है। कौन सी है? जयसमंद। दो नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राजस्थान का नंदन कानन किस झील को कहा जाता है? सिलीसेढ़, कोलायत, पुष्कर या नक्की झील। पुष्कर झील अजमेर में है, नक्की झील सिरोही में है, कोलायत बीकानेर में, सिलीसेढ़ अलवर में है। तो राजस्थान का नंदन कानन किस झील को कहा जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। देखें, देखते हैं किस किस विद्यार्थी का राइट आंसर आता है।
सिलीसेढ़, बिल्कुल एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। सिलीसेढ़ झील कहाँ पर है? अलवर में है, ध्यान रखना। किस जिले में? अलवर जिले में। इस झील का निर्माण विनय सिंह के द्वारा करवाया गया। किसके द्वारा? विनय सिंह के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान की निम्न में से कौन सी झील राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत नहीं आती? आना सागर, पुष्कर, फतेह सागर, पिछोला, पिछोला नक्की, स्वरूप सागर या सिलीसेढ़। तो राइट आंसर हो जाएगा स्वरूप सागर और सिलीसेढ़। चार नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, वह झील जिसके उत्तरी भाग को नौ चौकी कहा जाता है, जहां पर संगमरमर के 25 शिलालेखों पर मेवाड़ का इतिहास संस्कृत भाषा में लिखा गया है, किस झील के किनारे नौ चौकी की पाल पर मेवाड़ का सारा का सारा इतिहास लिखा गया है? आना सागर, राजसमंद, जयसमंद या पिछोला। राइट आंसर आना चाहिए भाई तुक्के के साथ में, राजसमंद राइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राजसमंद। राजसमंद जिले में यह राजसमंद झील, राजसमंद जिले के नाम पर इसका नाम रखा गया है। बिल्कुल, इसका निर्माण राज सिंह के द्वारा करवाया गया अकाल राहत कार्य में। और कांकरौली जो रेलवे स्टेशन है उसी के पास में ये आपको देखने को मिल जाएगी। इसकी उत्तरी भाग को नौ चौकी के पाल के नाम से जाना जाता है। नौ चौकी क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर नौ सीढ़ियाँ बनी हुई है और नौ चौकी की पाल पर काले संगमरमर पर, काले मार्बल पर 25 शिलालेखों पर राज प्रशस्ति लिखी गई है और इस राज प्रशस्ति को रणछोड़ भट्ट के द्वारा लिखा गया। इसमें मेवाड़ के शासकों का वर्णन मिलता है और इसमें श्लोक कितने हैं वो भी संस्कृत में मिलते हैं, यानी संस्कृत के श्लोक लिखे गए हैं 1917। और इसे, इस राज प्रशस्ति को विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति भी माना जाता है, ये भी आप ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि शाही महल एवं शाही लॉज किस झील के किनारे स्थित है? नक्की झील, पुष्कर झील, सिलीसेढ़ या फाई सागर। राइट आंसर हो जाएगा सिलीसेढ़ झील, अलवर। अगला प्रश्न देखते हैं, तरुत सागर स्थित है जोधपुर, उदयपुर, नागौर और राजसमंद। तो ये आपकी है जोधपुर। कहां पर है? जोधपुर। निम्न में से कौन सी झीलें सिंचाई के काम में ली जाती है? कोलायत और पुष्कर, जयसमंद और राजसमंद, सिलीसेढ़ और सांभर, पिछोला और आना सागर। सिंचाई के काम में कौन सी झीलें आती है इनमें से? आंसर आना चाहिए भाई तुक्के के साथ में। बिल्कुल जयसमंद और राजसमंद झील, दो नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न क्या है? पृथ्वीराज चौहान के दादा आनाजी के द्वारा ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में निर्मित आना सागर झील कहाँ पर स्थित है? जयपुर, सांबर, अजमेर या उदयपुर? तो ये आपकी अजमेर जिले में ही है, सभी को पता है, देखी भी होगी सभी ने, जो अजमेर जाता है वो देखता ही है इसको। निम्न में से किस झील के किनारे सौर वेधशालाएं बनी हुई है? जयसमंद, फतेह सागर, नक्की झील या पिछोला झील? राइट आंसर क्या होगा बताएं देखिए कमेंट बॉक्स में। सौर वेधशालाएं बनी हुई है किस झील के किनारे? क्लास को एक बार लाइक जरूर कर दें जितने भी साथी जुड़ चुके हैं। बिल्कुल राइट आंसर दो नंबर हो जाएगा फतेह सागर झील। फतेह सागर झील आपकी उदयपुर में ही है। कहाँ पर है? उदयपुर में है सबसे ज़्यादा झीलें, इसीलिए उदयपुर को झीलों की नगरी कहते हैं। इस नील झील का निर्माण भी जय सिंह ने करवाया था, इसका पुनः निर्माण फतेह सिंह ने करवाया था, इसीलिए इसे फतेह सागर कहा जाता है। बिल्कुल इस झील पर फतेह सागर बांध भी स्थित है और उसके नीचे यहाँ पर सहेलियों की बाड़ी नामक उद्यान भी है। इस झील में भारत की पहली सौर वेधशाला उन्नीस सौ पचहत्तर में उन्नीस सौ पचहत्तर में लगाई गई, ये भी आप ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सी झील भारतीय महान जल विभाजक पर स्थित है? डीडवाना, कावोद, सांबर या लूण करनसर? राइट आंसर हो जाएगा सांबर झील। कौन सी है? सांबर। अगला प्रश्न देखते हैं, अन्नास, इरू व सोम जिस नदी की सहायक नदियां हैं वह है माही, बनास, साबरमती या काली सिंध? तो ये सभी माही नदी की सहायक नदियां हैं, ध्यान रखना। माही नदी ये राजस्थान का जो ये दक्षिणी भाग है यहाँ बहती है, यानी कि बांसवाड़ा और डूंगरपुर जिलों से होकर गुजरती है। करक रेखा इन्हीं जिलों से गुजरती है और ये करक रेखा को दो बार काटती है, एक तरफ तो इधर एमपी से ये आती है, तब एक तरफ वापस जब ये गुजरात की तरफ जाती है। करक रेखा को दो बार काटने वाली नदी है माही नदी। कौन सी नदी अंत्य प्रवाहित नदी नहीं है? साबी, कांतली, कांकनी या खारी नदी? अंत्य प्रवाह की नदी इनमें से कौन सी नहीं है? तो खारी नहीं है। चार नंबर आपका राइट हो जाएगा। ये प्रश्न बहुत ही शानदार प्रश्न है और ज़्यादातर विद्यार्थी इस प्रश्न का गलत आंसर दे रहे हैं, अधिकतर विद्यार्थी इसका राइट आंसर नहीं दे पा रहे। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान में परंपरागत जल संरक्षण की विधि नहीं है? खड़ीन, टांका, टोबा या नाली?
इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? नाली। क्या हो जाएगा? नाली। चार नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में कुबड़ पट्टी कहाँ पर है? अलवर, भरतपुर, कोटा बूंदी, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, नागौर और अजमेर। राजस्थान में कुबड़ पट्टी कहाँ पर है? तो ये नागौर और अजमेर में है। कहाँ पर है? नागौर और अजमेर में। चार नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्न में से कौन सी नदी लूणी की सहायक नदी नहीं है? लूणी नदी की जोजड़ी, सुकड़ी, गुहिया या मेढा। जिसने स्टार्टिंग से क्लास को ध्यान से देखा है उसका ये हंड्रेड परसेंट राइट होगा आंसर भाई। करेक्ट आंसर क्या होगा बताएं देखें। और उस नदी के बारे में हम बात भी कर चुके हैं पहले कई बार। बिल्कुल चार नंबर हो जाएगा मेढा। चार नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मानसी, वाकल और सोम नदियां किस वन्य जीव अभयारण्य से होकर गुजरती है? कुंभलगढ़, फुलवारी की नाल या सज्जनगढ़? तो ये आपकी गुजरती है फुलवारी की नाल। दो नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान के दक्षिण दिशा से प्रवेश करने वाला नदी युगम है? चंबल बनास, माही चंबल, काली सिंध लूणी, पार्वती और कांतली। राजस्थान के दक्षिण दिशा से प्रवेश करने वाली नदियों का युगम, तो दक्षिण से आपकी चंबल नदी आती है और आपकी माही नदी आती है। कौन सी आती है? माही। तो दो नंबर आपका राइट हो जाएगा, माही और चंबल। अगला प्रश्न देखते हैं, चंबल घाटी में चंबल सहित पूर्व से पश्चिम दिशा में निम्नलिखित चार नदियों का क्रम होगा। चंबल, बनास, पार्वती और काली सिंध। सही क्रम क्या होगा? यहाँ पर देखो पूछा गया है पूर्व से पश्चिम दिशा में, पूर्व से पश्चिम दिशा में आपको पूछा गया है, तो सही क्रम हो जाएगा आपका सबसे पहले आपकी पार्वती, उसके बाद में हो जाएगी काली सिंध, फिर चंबल और फिर बनास, यानी चार नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आपके सैंतीस, थर्टी सेवन परसेंट थे। सैंतीस में से कितने परसेंट आपके राइट हुए हैं आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अपना टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हैं Study Exam Academy, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसी से आप ज्वाइन हो। ऐसे बहुत सारे फेक टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएंगे जिसमें विद्यार्थियों से पैसे मांगे जाते हैं। ऐसे टेलीग्राम ग्रुप में आप कभी भी ना जुड़ें। धन्यवाद साथियों, जय हिंद। अपनी चैनल की जो वेबसाइट है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, वेबसाइट पर आप जाकर वहाँ से आप इसकी जो थ्योरी वगैरह है वो भी आप पढ़ सकते हैं।